हेलो दोस्तों, मैं हूं रजत, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का इस न्यू वीडियो में। अब दोस्तों आज के दिन तो आपके अंदर से एनर्जी ऐसे कूद कूद कर बाहर निकल रही होगी, क्योंकि भाई सीधी सी बात है, जब किसी फेवरेट टीवी सीरियल में दो लीड एक्टर आपस में टकराते हैं, एक दूसरे के कपड़े तक फाड़ देते हैं, तो एनर्जी तो निकलने वाली वाली है, तो सबको मालूम है। वेल दोस्तों आने वाले एपिसोड में ये जो कॉलर पकड़ने वाला सीन है वो एक दूसरे का लात घुसे मारने वाले सीन में कब बदल जाएगा आपको मालूम नहीं पड़ने वाला है, क्योंकि आने वाला जो एपिसोड है बहुत ट्विस्ट होने वाला है, बहुत कुछ इसमें आपको देखने को मिलेगा। एक तरफ सही अपना दिमाग लगा रही है, एक तरफ सत्या ने सही को ऑफर दे दिया है, दूसरी तरफ विराट को लग रहा है कि ये तो चमत्कार कर दिया हमारे विनायक ने, जिस टाइम पर मैं सही को वापस अपने पास चाहता हूं उस टाइम पर विनायक जो है फिर से बीमार हो गया है, उसके पैरों में तकलीफ आ गई है और ऐसे में सही को तो लौटना ही पड़ेगा। वेल ये जो विनायक की बीमारी हुई है यार, ऐसे मोमेंट पर बहुत सारे डॉक्टर I think video देख रहे होंगे, ऐसा भी कुछ होता है कि मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा आप लोग, और अगर होता भी है तो ऐसी टाइमिंग पर होता है कि ये सबसे बड़ा सवाल है। वेल सब कुछ जानेंगे डिटेल के अंदर, वीडियो में लास्ट तक जुड़े रहिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों आईपीएल तो आप सभी लोग देख रहे होंगे, लेकिन आईपीएल देखने के साथ साथ लोटस 365 पर आप अपने ओपिनियन शेयर कर कर बहुत ही अमेजिंग प्राइजेस जीत सकते हैं। यहां पर आपको 50 से ज्यादा क्रिकेट से जुड़े सवाल मिल जाएंगे, जैसे कि कौन जीतेगा कौन हारेगा। और हां, रजिस्ट्रेशन करते वक्त लोटस 365 पर आपको 365 रुपीज मिलेंगे, वो भी बिल्कुल मुफ्त। यहां पर one to one customer care service आपके लिए 24/7 अवेलेबल है, आप आराम से अपनी किसी भी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन ले सकते हैं। 10 मिलियन से ज्यादा यूजर जो हैं ऑलरेडी लोटस 365 पर खेल रहे हैं और रोज कोई ना कोई अमेजिंग प्राइज जीत रहे हैं। यहां पर क्रिकेट के साथ साथ 200 से भी ज्यादा और भी गेम अवेलेबल है, जहां पर आप कुछ आसान से सवालों के जवाब और अपने ओपिनियन शेयर कर कर बहुत सारे अमेजिंग प्राइज जो है जीत सकते हैं। लोटस 365 को जो है बहुत सारे बॉलीवुड सेलिब्रिटीज जैसे कि नवाजुद्दीन सिद्दीकी, सुनील शेट्टी, काजल अग्रवाल, उर्वशी रौतेला और नेहा शर्मा जैसे बॉलीवुड सेलिब्रिटीज ने प्रमोट किया है और वो इसके ब्रांड एम्बेसडर है। So don't waste your time, go and register now at Lotus 365। Link मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है और हाँ, कमेंट भी पिन कर दिया है। तो सबसे पहले दोस्तों आने वाले एपिसोड के अंदर आप सभी को पता चलने वाला है सत्या के ऑफर के बारे में। एंड सीरियल के मेकर्स भला कितना ही खींचने वाले हैं सीरियल को, यहां पर सत्या का ऑफर इतनी जल्दी तो नहीं जाएगा, लेकिन कहीं ना कहीं इनडायरेक्टली सत्या का मैसेज सही के पास जरूर जाने वाला है। और यहां पर सत्या अपने घर वालों को पूरी तरीके से ये साबित करते हुए नजर आ सकता है कि यहां पर उसने बहू ढूंढ ली है अपने लिए और यहां पर वो और कोई नहीं बल्कि सही खुद है। ऐसे में सत्या की फैमिली वालों को दिलासा हो जाएगा और दूसरी ही तरफ सही को भी यह लगने वाला है कि सत्या भले ही अपने वादे को अपने परिवार के सामने पूरा करने के लिए कर रहा है, लेकिन अगर ऐसा रियलिटी में होता है तो विराट, पत्रलेखा और विनायक ये तीनों एकदम सुरक्षित तरीके से जो है आगे बढ़ सकते हैं। अब दोस्तों यहां पर आपको लग रहा होगा कि आखिरकार विनायक को फिर से बीमार दिखाकर, उसके पैरों में तकलीफ दिखाकर सीरियल के मेकर्स हमको आखिरकार दिखाना क्या चाहते हैं और आखिरकार एक बार फिर से क्यों वो सही को चौहान निवास की ओर भेजना चाहते हैं। तो दोस्तों आप सभी को बता दूं कि यहां पर सीरियल के मेकर्स ने सीन चौहान निवास में सही को लाने के लिए ही नहीं बल्कि चौहान निवास में पत्रलेखा को स्ट्रांग और सही को कमजोर करते हुए आउट करने की साजिश करते हुए नजर आ रहे हैं। अब दोस्तों यहां पर आप सभी को मालूम है कि सही को पता चल चुका है कि विनायक के पैरों में तकलीफ है एंड डॉक्टर साहब यहां पर बताते हुए नजर आते हैं कि छोटे से बच्चे को इतना स्ट्रेस कोई नहीं देगा, यहां पर उसे ध्यान के रखने की जरूरत है, उसको ध्यान से रखो, उसको मजे कराओ, चिल करवाओ, उसे कोई टेंशन मत दो। अब ऐसे में सही को पता चलने वाला है कि टेंशन का रीजन कोई और नहीं, हम घर के बड़े लोग ही हैं, क्योंकि सीरियल के अंदर जितने सभी और विनायक अटखेलियां और बदमाशियां और कांड करते हुए नजर नहीं आते, उतने तो चौहान निवास के बूढ़े बूढ़े बच्चे हैं और वो परेशानी करते हुए नजर आ रहे हैं। यहां पर विराट का, सई का, पत्रलेखा का, सत्या का, इन सब की जवानी खत्म नहीं हो रही है। बच्चों को अभी तक ये नहीं पता चला है कि उनके असल में आई बाबा कौन है। यार ये तो सीरियल के मेकर्स को और सई और विराट को भी सीरियल के अंदर ये सोचना चाहिए कि अब ये बच्चे जो है कम से कम I think serial के अंदर विनायक की उम्र नौ दस साल हो गई होगी, सभी की उम्र भी देखे तो हम सात आठ साल है लीप के अकॉर्डिंग, लेकिन यहां पर अभी तक उनको यह क्लियर नहीं है कि आखिरकार किसको आई सच में बुलाना है, किसको बाबा सच में बुलाना है, किसके साथ रहना है, किसके साथ नहीं रहना है। तो ये थोड़ा सा जस्टिस तो यहां पर बच्चों के लिए बनता है यहां पर, लेकिन घर वालों का बचपना खत्म हो तब तो बच्चों का ध्यान आए। वेल दोस्तों यहां पर बात कर लेते हैं कि सई के लिए नेगेटिव पॉइंट क्यों बनने वाला है विनायक के पैरों में तकलीफ होना। तो दोस्तों यहां पर सई को पता चलेगा कि टेंशन का कारण और कोई नहीं, हम खुद ही लोग हैं, मैं खुद हूं। अगर यहां पर विनायक की आई को पत्रलेखा को उससे दूर किया जाएगा तो विनायक के पैरों में तकलीफ होगी, सीधी सी बात है, वो स्ट्रेस लेगा। तो ऐसे में सही डिसाइड करने वाले है कि अगर विनायक को उसकी हैप्पी फैमिली लौटानी है तो मुझे अपनी लाइफ में मूव ऑन करना होगा, क्योंकि जब तक मैं मूव ऑन नहीं करूंगी विराट मेरा पीछा नहीं छोड़ेगा। एंड एंड the moment आपको यहां पर देखने को मिलने वाला है, सही मूव ऑन करने के लिए राजी हो जाएगी, वो भी किसके साथ, एक ही ऑप्शन बचता है, सत्या के साथ। और उसके बाद ये सत्या की जो शर्त है जो कि एक मजाक था, वो रियलिटी बनकर कब मंडप तक पहुंच जाएगा आपको पता भी नहीं चलेगा। अब चलिए दोस्तों मान लेते हैं कि सत्या और सई जो है वो पहुंच चुके हैं यहां पर मंडप के अंदर एंड दोनों के जो स्टार्टिंग लेटर्स है वर्ड के दोनों ही एस है। सिया की जोड़ी लोग बहुत ज्यादा पसंद कर रहे हैं यहां पर, पर बहुत सारे लोग ये भी कल एक कमेंट आया था मुझे पता है, जहां पर लिख रखा था कि जो टीआरपी कम हुई है जो सत्या के कारण है और पत्रलेखा भाभी और देवर की कहानी के कारण कम हुई है। एंड ये वाले कॉन्सेप्ट जो है लंबे टाइम से कमेंट सेक्शन में चल रहा है, सबको पता है। लेकिन दोस्तों यहां पर सीरियल के मेकर्स ने जो है I think ये डिसाइड नहीं किया है अब तक, और ना ही ऐसी कोई अपडेट अब तक आई है कि यहां पर दोनों शादी के बंधन में बंध जाएंगे और एक साथ मूव ऑन कर जाएंगे पत्रलेखा और सई दोनों ही। क्योंकि दोस्तों अगर ऐसा हुआ, सत्या की सई में सई से शादी हो गई, और अगर एक बार मान लो शादी हो भी गई और वाकई में सई पत-, सत्या के साथ मूव ऑन कर गई, तो अभी तक जितनी भी कहानी सीरियल के मेकर्स ने दिखाई है उसका लॉजिक मात्र तक नहीं रह जाएगा। उसका क्या ही लॉजिक रहेगा जब इतने दिनों लड़ाई वो लोग रिश्तों के लिए कर रहे थे और जब वो रिश्ता ही नहीं बचेगा इतने सालों के बाद, मतलब कितने लोगों को तो मर्डर सीरियल के मेकर्स ने दिखा दिया, विराट भाई साहब के पास शादी करा दी है, बच्चों को पता नहीं है आई बाबा के बारे में, और इन सब चीजों को करने के बावजूद अगर कुछ फैसला नहीं निकल रहा है तो इससे बड़ी ट्विस्ट और इससे बड़ी दुख की बात भला क्या हो सकती है। तो ऐसे में दोस्तों यहाँ पर ये बात तो साफ है, देखो सीधी सी बात है, एक शब्द में मैं कहूंगा आप लोगों को कि सई और विराट का मिलना सीरियल के अंदर तय है, लेकिन अब शर्त यह है कि सीरियल के मेकर्स इतने कितने दिनों तक, कितने ट्रैक तक, कितने टाइम तक टीआरपी के साथ आगे बढ़ा पाते हैं। एंड ये डिपेंड करता है आप लोगों के ऊपर कि आप लोग सीरियल के साथ कैसा जुड़े हुए हैं और कैसा रिस्पॉन्स दे रहे हैं। अब ये फैसला भी आज कमेंट सेक्शन में हो जाएगा, बता दीजिएगा कमेंट सेक्शन में जो भी ओपिनियन है। कोई भी सवाल instagram पर शेयर कर सकते हैं, आपके सवालों पर ऊपर मैं वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करूंगा। जल्द ही जुड़े रहिए मेरे साथ, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा क्योंकि आपके फेवरेट टीवी सीरियल से जुड़ी अपडेट मैं आपको लगातार यहाँ पर पहुंचाता रहता हूं। मैं मिलूंगा आप सभी लोगों से अगले वीडियो में, जब तक के लिए thank you दोस्तों।